क्या तुम अपना चेहरा गुरु तेग बहादुर को दिखाओगे? क्या तुम अपना चेहरा गुरु गोविंद सिंह को दिखाओगे? किस तरह के सिख हो? बेशर्म हो। तुमको सिख कहते हुए शर्म आ रही है। गर्व आता है मुझको तेग बहादुर पे, गर्व आता है मुझको गुरु गोविंद सिंह पे। वो सिख जो हमारे हिंदुत्व की रक्षा के लिए अपनी जानों का बलिदान दे दिए। पता नहीं आप कौन सिख हैं, बेशर्मों समझ में नहीं आता है ये हरा पगड़ी पहन के। अरे इनके पूर्वज गुरु गोविंद सिंह ने कहा था कि कड़ाही में, कड़ाही के तेल में डाल दो हाथ और पूरा उसमें तिल में डालो और जितना तिल आ जाए तो भी इन मुगलों सा और इन जिहादियों की बात पे विश्वास मत करो, इन शांति दूतों पे विश्वास मत करो। और इनके पूर्वजों के बच्चों को दीवालों में चुनवा दिया गया, फिर भी वह चट्टान के तरह सड़े रहे।
KisanAndolan चल रहा है, इसको किस तरीके से आप देख रहे हैं?
क्या देखना क्या है, ये आंदोलनकारी अगर होते तो ये भिंडर वाले का पोस्टर लेके नहीं जाते, ये पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे नहीं लगाते। ये खालिस्तानी हैं और ये प्रायोजित कांग्रेस के कार्यकर्ता हैं जो पूरे देश, जिस जब बिहार चुनाव हुआ है, बिहार में हार हुई है, ये समझ रहे हैं कि राजनीतिक सत्ता से हम दूर हो गए हैं, इसलिए इस देश में आग लगाने के लिए ये आके बैठे हुए हैं। इनके ट्रैक्टर टाली को देख लीजिए, इनका चाल चरित्र चेहरा देख लीजिए, क्या बात है। सारे जितने नेता हैं क्यों हरे रंग का ही पग बांधे हुए हैं? क्या बताना चाहते हो भाई सौ करोड़ हिंदुओं को? क्या दिखाना चाहते हो, क्या जताना चाहते हो? अभी कल खाल Khalistan से आठ मिलियन का वो घोषणा किया है कनाडा से, जो खालिस्तानी का सबसे बड़ा गैंग लीडर है वो आठ आठ, तो ये फंडिंग है चाइना से बाई पाकिस्तान, ये इनके पास आया है और इसमें शामिल है कांग्रेस का मुख्यमंत्री, पंजाब का जो कैप्टन, कैप्टन कहते हुए मुझे शर्म आ रहा है, वही शामिल है। आज के डेट में समझिए कैप्टन सिद्धू, ये सारे लोग जो आपस में लड़ते थे, मंत्रालय के लिए मारामारी करते थे, देश विरोध, देश को जलाने के लिए, देश को लूटने के लिए, आज सब एक हो गए हैं, सब मिल गए हैं। ये देखिए, सोचने वाली बात है कि सिद्धू और कैप्टन में किस तरह की छठंती थी, आज दोनों एक हो गए हैं सिर्फ इस मुद्दे पर। अरे भैया, मैं पूछता हूँ शुक्ला जी कि साठ साल से वही कानून चल रहा था ना, उससे किसान का भला नहीं हो रहा था, तभी तो मोदी नया कानून लाए। इस तमिलनाडु से कितने किसान आए थे हड्डी लेके, याद है एक साल पहले, कि इस कानून को बदलो। कितने आंदोलन हुए किस अब इसके पहले कि इस कानून को बदलो। ये जो आए हैं, अच्छा एक और चीज मैं सवाल खड़ा करता हूं, अभी जो धान की खरीदारी हुई है उसमें सबसे ज्यादा खरीदारी कहाँ हुई है? पंजाब में। तो बेचने वाला कौन है भैया? कौन बेचा धान को? वो लोग कौन थे?
जब इतना बुरा यह बिल था तो आपने उसी रेट में धान क्यों खरीदा? इसका मतलब आपके नीयत में कहीं यह एमएसपी और इसका चक्कर नहीं है। आपको देश को तोड़ना है, आपको देश को जलाना है, आपको Khalistan की मांग रखनी है, आपको मोदी को हटाना है, सौ करोड़ हिंदुओं से बदला लेना है। पता नहीं आप कौन सिख हैं, बेशर्मों समझ में नहीं आता है ये हरा पगड़ी पहन के। अरे इनके पूर्वज गुरु गोविंद सिंह ने कहा था कि कड़ाही में, कड़ाही के तेल में डाल दो हाथ और पूरा उसमें तिल में डालो और जितना तिल आ जाए तो भी इन मुगलों सा और इन जिहादियों की बात पे विश्वास मत करो, इन शांति दूतों पे विश्वास मत करो। और इनके पूर्वजों के बच्चों को दीवालों में चुनवा दिया गया, फिर भी वह चट्टान के तरह सड़े रहे। उनको क्या मुंह दिखाएंगे ये? ये जो यहाँ आके बैठे हुए हैं, तुम कौन सिख हो भाई? क्या दिखाना चाहते हो, क्या बताना चाहते हो? आज गुरु नानक जी का जन्मदिन है, आज मैं बोल रहा हूँ, क्या तुम अपना चेहरा गुरु तेग बहादुर को दिखाओगे? क्या तुम अपना चेहरा गुरु गोविंद सिंह को दिखाओगे? किस तरह के सिख हो? बेशर्म हो, तुमको सिख कहते हुए शर्म आ रही है। गर्व आता है मुझको तेग बहादुर पे, गर्व आता है मुझको गुरु गोविंद सिंह पे। वो सिख जो हमारे हिंदुत्व की रक्षा के लिए अपनी जानों का बलिदान दे दिए और मरते मरते शहीद हो गए, और वो वही खालसा पंथ का स्थापना करके गए। और तुम क्या कर रहे हो? कैसा तुम जाके लंगर खिलाते हो? कहाँ? कभी किसी मंदिर में नहीं खिलाते हो, मस्जिदों में जाके खिलाते हो। जब सीए का प्रोटेस्ट आया था तो वहाँ इसी तरह से पहन के आए थे भगवा वो हरे रंग का गमछा, और उनको खिला रहे थे जो देश तोड़ने की बात कर रहे थे, कह रहे थे नॉर्थ ईस्ट को काट देंगे, हिंदुओं तुम्हारी कब्र खुदेगी, एएमयू की धरती पर इस तरह के नारे, हिंदू तो फूक, इस तरह के नारे लगा रहे थे, उनके साथ तुम खड़े थे, वही ना हो तुम। पूरा देश नहीं समझ रहा है, पूरा देश समझ नहीं रहा है, जान नहीं रहा है कि तुम क्या करने आए हो और किस लिए आए हो। आइए सुनिए, इनको दे दिया गया है बुराड़ी में जगह कि वहाँ जाके अपना आराम से प्रोटेस्ट करिए, आपको लैट्रिन बाथरूम दवाई सारा सुविधा दिया जा रहा है। ये कह रहे हैं नहीं दिल्ली को चारों तरफ से घेरेंगे, दिल्ली में लोग नहीं रहते हैं, दिल्ली में तो है नहीं कि इनका दूध पानी राशन हर चीज़ बंद करेंगे। ये दो करोड़ लोगों को मारने आए हैं, वो लोग नहीं हैं, वो इंसान नहीं हैं, वो भारतीय नहीं हैं, वो उनको जीने का अधिकार नहीं है। तुम क्या क्या बताना चाहते हो आज गुरु नानक जी यही सिखा के गए गुरु नानक जी?